अब कभी नई छूटेंगे आपके फेवरेट इवी शोज Z5 के साथ बिलकुल फ्री बाजी तो आपके लिए कलमा पड़ती थी तो फिर उनका क्या कसूर था जो आपने उन्हें इतनी बड़ी सजा दी उनके होने के बावजुद भी आपने दूसरी शादी कर ली आपको पता है निकाह के बाद जब भी बाजी माई के आती थी तो हमारे लाख बोलने के बाद भी एक राथ हमारे साथ नहीं बिताई हम जब भी उन्हें रुकने के लिए कहते थे उनका जवाब एक ही होता था कि अगर मैं रुक जाओंगी तो हैदर का खयाल कौन लखेगा हैदर की मा को दवाई कौन देगा दादी को वाउक पे कौन लेके जाएगा नूर और काइनात का कॉलेज में सो जाएगा और तो और रुवान का जिम में सो जाएगा हम लोग से जाधा वो आप और आपके घरवालों से प्यार करती थी मुझे बस इतना बताती जी कि उनके प्यार में क्या कमी रह गई थी, क्या खूड थी उनके महबबत में आपको अंदाजा पे नहीं है अपने मेरी भेहन से क्या चीना है उसका गुरूर चीना है अपने गुरूर अरे उसकी आप जान मांग लेते वो अपको जान दे देती उसे जी जी मारने की क्या ज़रूरत थी मेरी बाद सनो अब कैसे समझाऊ मैं तुमें कि यह निखा क्यो हुआ है इसकी वज़ा क्या है बहुत सारी चीजें मेरे जहन में जो में बया करना चाता हूँ लेकिन क्या मैं अकेले में अपने शोहर से बात कर सकती हूं? आपके शोहर, अगर मेरे माबाप ने ये चीज नहीं सिखाय होती है, कि और चाहे जैसी भी उससे बत्तमीजी से बात नहीं करनी चाहिए, तो मैं आपको पताता है, कि जिससे आपने उसका हक चीना है, वो अकेली नहीं है, आपको ऐसा जवाब देता कि आपको जिन्ते की भर तुम्हारा गुस्सा सर आखो पर बोलो, क्या बात है? वो अम्मी ने का है, अब जल्दी से तयार हो जाएं, महँबानो के आने का वक्त हो गया, महमान? कैसे महमान? वो, शायद अम्मी आपको बताना भूल गई, आज हमारी आर्सी मुसाफ की रस्म है, तुम्हारो और अम्मी का दिमाग चल गया है क्या, अब लोग देख नहीं रहे हैं, के मौहल कितना खराब है, रोया पीटा जा रहा है घर में, उपर से दुआ की तबियत खराब है, जब में आप लोग आज सी मुसाफ करना चाते हैं, नहीं, ऐसा नहीं होने तुम आता है,